दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Chat with surender vats के नए एपिसोड में आप सबका स्वागत है। हम आगे बढ़ें, दो लाइनें मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूं गुलजार साहब की। ए उम्र अगर दम है तो कर दे इतनी सी खता, बचपन तो छीन लिया बचपना छीन के दिखा। और ये लाइनें शायद गुलजार साहब ने जिन शख्सियतों के लिए लिखी होंगी उन्हीं शख्सियतों में से एक शख्सियत आज हमारे बीच में है। हम सबके चहेते, शायद ही हिंदुस्तान में कुछ लोग होंगे जो यूट्यूब पे जाते हैं और उनको नहीं जानते होंगे। सो आइए आज हम सब लोग मिलके स्वागत करें फिर एक बड़ा दिन हम सब के लिए। tsmadaan साहब आज हमारे मेहमान हैं। Madaan sir, chat with surender vats में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार जी, Thank you वत्स साहब। आपने जो अभी अभी शेयर बोला है, हमें समझ नहीं लगती इसका जवाब हम क्या दें, केवल धन्यवाद ही कह सकता हूँ।
Thank you, thank नहीं, ये Sir मैंने है ना शेर आपके लिए स्पेशली मैंने ढूंढा ये, और ये आपकी पर्सनैलिटी में बहुत फिट बैठता है सर।
<laughs> thank you. हाँ,
आपका जो एक्साइटमेंट है, आपका जो हौसला है, मतलब 50-55 के बाद तो आदमी है ना ये सोच लेता है कि यार ज़िंदगी को समेट लूं, और आपसे, हाँ, और आपसे, आपसे ये लगता है बातचीत करके कि यार अभी तो इरादे बड़े बुलंद हैं।
जब शुरू होती है, जब ज़िंदगी शुरू होती है। <laughs> अरे nice of you, nice of you. <laughs>
That's great, thank you so much sir. सबसे पहले तो हम 10 मिलियन सब्सक्राइबर पूरे होने पे पूरी CWSV team की तरफ से आपको बधाई देते हैं और धन्यवाद देते हैं इस चीज़ का कि आप उस समय से लोगों की सेवा कर रहे हैं आ, जिस समय लोगों के पास में फ्री में चीज़ें मिलती नहीं थी, तो उस समय आपने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया।
धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। <laughs>
और मैं स्पेशली यूट्यूबर्स की बात करूं तो बहुत सारे लोगों के लिए सर आप इंस्पायरिंग बने।
हाँ जी,
स्पेशली जो 10 मिलियन का जो माइलस्टोन अचीव किया, उसका वीडियो तो हमने देखा, बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो आपने बनाया जिसमें हिमेश भी हैं और हाँ सभी लोग हैं, सारी फैमिली उसमें है।
अवल भी हैं, पूरे सारी फैमिली है।
तो अ, मतलब स्पेशली क्या इमोशन थे सर जब ये लगा कि हाँ 10 मिलियन लिखा गया वहाँ पे?
हमें शायद अचीवमेंट इतनी बड़ी नहीं लगती जितना बड़ा लगता है कि 10 मिलियन लोग हमारे साथ हैं। बस वो डायमंड मिला, वो बटन मिला, वो अवार्ड मिला, वो तो बाद की बातें हैं। बस 10 मिलियन लोगों का प्यार मिला, सबसे बड़ी वही चीज़ है। बस वही इमोशंस हैं, वही फीलिंग्स हैं।
वही मतलब अ, उम्र थकने का नाम नहीं लेने देती।
यस, बिल्कुल नहीं। उम्र तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा, होता क्या है कि हर व्यक्ति हर साल उसका एक्सपीरियंस बढ़ता है।
सर प्लीज़। हम्म
तो जब मान लीजिए पचास साल का हो गया तो उसके पास वर्किंग एक्सपीरियंस तीस साल का है, तो इक्यावन के साल में वो तीस साल के एक्सपीरियंस को यूज़ करेगा।
हम्म true,
जब वो इकसठ का हो गया तो चालीस साल के एक्सपीरियंस को यूज़ करेगा।
wonderful.
और यहाँ पर आकर लोग रिटायर हो जाते हैं, तो जो एक्सपीरियंस इकट्ठा किया वो किसी के काम ही नहीं आया, ताश ही खेलनी शुरू कर दी, ना समाज के काम आया, ना कंट्री के काम आया, ना परिवार के काम आया, ना लोगों के काम आया।
हम्म हम्म true true true.
तो उस उसी समय तो शुरू करना चाहिए।
हम्म
आज हमारे पास बिजनेस जो एक्सपीरियंस आया है, पिछले चालीस साल बिजनेस किया, जॉब किया, लोगों के साथ मिले घुले, उसमें से जब आप सब कुछ छोड़ दें यार, अभी काम करने का टाइम आया है।
हम्म हम्म
और आने वाले अगर चालीस पचास साल भगवान ने उम्र बख्शी तो इस एक्सपीरियंस को ही यूज़ करना है।
हम्म वंडरफुल, दैट्स ग्रेट सर. हम आगे बढ़ें, मैं कुछ क्वेश्चंस पूछूं आपसे।
यस,
कॉम्प्लीमेंट्स मैं कुछ पढ़ना चाहता हूं जो आपके लिए लोगों ने लिखे हैं।
ओके।
से आ, अमित बडियारी का ने लिखा है सर, सेल्स के expert plus great motivator Madan sir का स्वागत है CWSV पर। प्रदीप प्रजापति टाइगर लिख रहे हैं, सेल्स के भीष्म पिता आ रहे हैं। वीके सिंह ने लिखा है, स्वागत है सर जी आपका, बेसब्री से इंतजार था। और रवि कुमार पाल लिखते हैं, जोश ही जोश, ऊर्जा के भंडार, सेल्स के भगवान आ रहे हैं।
अरे अरे वाह, सभी की महानता है जी, सभी की महानता है ये। <laughs>
दैट्स ग्रेट, वंडरफुल सर. हम जब आपको देखते हैं सर, आपकी ज़िंदगी को समझते हैं, क्योंकि आपका जीवन जो है ना वो आप एक सेलिब्रिटी हैं सर, और सेलिब्रिटी का जीवन किसी से छुपा हुआ नहीं होता। तो आपने कब क्या-क्या किया, कितने काम किए, क्या-क्या चैलेंजेस आपकी ज़िंदगी में आए, तो वो सब कुछ आपने देखा है सर।
जी।
तो आपकी नज़र में सफलता की क्या परिभाषा है
अच्छा, ये पहला सवाल आपने रादर कह लीजिए कि मेरे दिल के करीब है, क्योंकि सफलता की परिभाषा जब समझ लग जाती है ना, तभी बंदे को सफलता दिखाई देती है और उसको एंजॉय कर पाता है।
सर? हम्म
सफलता है कि जो आपका कल था, जो आपका यस्टरडे था, जो बीता हुआ टाइम है, उससे आगे निकलना है बस।
हम्म राइट, ओके,
केवल सफलता यही है। आज कल से आगे, जब आने वाला कल है वो आज से आगे।
हम्म
अगर तो आप कंटिन्यूअस, कंसिस्टेंट, परसिस्टेंट ग्रो करते हो, चाहे थोड़ा सा करो, चाहे एक ही कदम चलो, तो आप सफल हो।
हम्म राइट, हम्म
केवल अपनी ही पास्ट को केवल कंपीट करना है बस, किसी और को तो कर ही नहीं पाओगे ना।
हम्म ओके, हम्म
लोगों के जो स्ट्रेंथ्स हैं, जो लोगों की वीकनेसेस हैं, लोगों के पास है ना।
हम्म
आपकी अपनी स्ट्रेंथ है, आपकी अपनी वीकनेस है, तो आप अपनी स्ट्रेंथ को यूज़ करते हुए, अपनी वीकनेस को यूज़ करते हुए अपने पास्ट से बेटर करना है, परफॉर्म करना है और आगे निकलना है, एंड that is success.
तो इसको मैं यूँ समझूं सर कि मैं जब कल मैं सुबह उठने वाला हूँ और मैं ये महसूस करूँ कि you know कल मैंने परसों से बेटर किया, तो उसको मैं सेलिब्रेट करूं और मानूं कि मैं सफल हो गया हूं, और आज मैंने बस इतना सा करना है, कल जो मैं था उससे मैंने अपडेट होना है, थोड़ा कुछ सीखूंगा, थोड़ा स्किल सीखूंगा या कुछ भी करूंगा किसी एक क्षेत्र में, सभी में नहीं, तो मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूं तो मैं हर रोज़ अपनी सफलता को सेलिब्रेट कर सकता हूं।
हाँ। हम्म हम्म। यस, एग्जैक्टली। सफलता है ही यही।
राइट।
अगर हम थे 500वीं पोजीशन पे तो हमने पहुंचना है 499th position पे और रुकना नहीं है, फिर पहुंचना है 498th और करते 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 हम कभी ना कभी फर्स्ट आ जाएंगे और यही सफलता है।
हम्म। राइट। Hmm. That's great, wonderful sir, wonderful. आपने चूंकि बहुत सारी सिचुएशंस आपने देखी हैं सर ज़िंदगी में, पिछली बार जब आप आए तो हमने आपकी लाइफ के बारे में बातचीत की थी। ज़िंदगी में जब मुश्किल समय आए
हम्म, हम्म।
तो अपने आप को कैसी मोटिव कैसे मोटिवेट करें, ये हर व्यक्ति को फेस करना ही पड़ता है सर, वो चाहे प्रोफेशन में है या उसकी जो पर्सनल लाइफ है, रिलेशंस हैं, तो वो जो उम्मीद करता है अक्सर ऐसा होता है वैसा नहीं होता और बहुत बार उसके विपरीत हो जाता है, तो फिर वो डीमोटिवेट हो, हो जाता है।
हम्म, हम्म।
तो कैसे मोटिवेट करें अपने आप को सर?
मुश्किल की डेफिनेशन पहले देखनी पड़ेगी ना। मुश्किल समय किसको कहते हो आप? अगर कोई हम बीमार हुए हैं उसको मुश्किल कहते हो, या बिजनेस उस दिन हमारा नहीं चला उसको मुश्किल कह रहे हो, या जॉब से फायर हो गए उस दिन मुश्किल कह रहे हो।
हम्म।
मुश्किल कह किसको रहे हो? ये मुश्किलें नहीं है, ये तो रास्ता है।
ओके।
हम तो सड़क पे चल रहे हैं और हमारे पास से 500 किलोमीटर का रास्ता है।
हम्म।
रेड लाइट्स आएंगी ना, स्पीड ब्रेकर आएंगे, गड्ढे आएंगे।
हम्म। राइट। हम्म।
अब उसको आप रास्ता मान लो या मुश्किलें मान लो।
हम्म।
अगर रास्ता मानोगे तो उसे फिर क्रॉस करना है। स्पीड ब्रेकर आया, रुके, उसको क्रॉस किया, स्पीड तेज कर ली।
हम्म। हम्म।
गड्ढा आया, ध्यान से गाड़ी को बीच में से निकाला, स्पीड तेज कर ली। अब ये मुश्किलें नहीं है।
हम्म।
जिंदगी में हम बीमार हुए, हमारे घर में किसी की मृत्यु हो गई, हमारा बिजनेस फेल हो गया, कुछ भी ऐसा है, ये रास्ता है और यही रास्ता ही हमें कामयाबी दिलवाता है।
हम्म।
हम वैसे कामयाब नहीं हो पाएंगे। हमारी जो मुश्किलें हैं, जिसको हम मुश्किलें कह रहे हैं, आप नाम दे रहे हो, लोग नाम दे रहे हैं, मैं मुश्किलें नहीं कहता हूं।
हम्म।
मैं तो कहता हूं कि आपको कुछ रास्ता मिला है। ये मुश्किलें आपको सिखाती हैं कि गियर बदलना कैसे है।
राइट।
ये मुश्किलें आपको सिखाती हैं कि अब स्टीयरिंग कैसे पकड़ना है, जब गड्ढे में से निकले तो कैसे निकलना है। जब तक आपकी गाड़ी का, आपकी बाइक का जो टायर है कोई पंक्चर नहीं करता, आपको टायर बदलना नहीं आ सकता।
हम्म। हम्म। Sure.
तो किसी ने पंक्चर किया, आपको टायर बदलना आ गया।
हम्म।
अगर ये कोविड ना आता तो हमें हाथ धोने ही ना आते।
हम्म।
ये मुश्किलें हमें सिखा रही है ना।
Sure.
अगर सोने को हम आग में नहीं डालते तो सोना आभूषण ना बनता।
हम्म।
तो इसका मतलब हम ये समझें सर, जिनको हम मुश्किलें समझते हैं, समस्या परेशानी समझते हैं, टफ टाइम जिसको हम बोलते हैं, तो उसको ये माने कि ये एक अच्छी दस्तक है, इसमें कुछ ना कुछ मेरी ज़िंदगी में बदलाव आएगा और कुछ अच्छे की तरफ मैं जा रहा हूँ।
हाँ। जी। हाँ। हम ये समझे कि भगवान हमारे ऊपर मेहरबान है, हमें मुश्किलें दी हैं, हमें आगे लेके जाना चाह रहा है, हमें वो चाहता है कि ग्रो करें।
हम्म, हम्म,
अगर मुश्किलें नहीं आ रही हैं फिर तो हम मरे आदमी के बराबर है ना भाई।
हम्म, ट्रू, ट्रू।
कब्र में तो मुश्किलें नहीं होती है ना, शमशान में मुश्किलें नहीं होती हैं, फिर तो हम मर गए।
हम्म, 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 हम्म,
तो हम तो मरना चाहते नहीं हैं। तो अगर मरना नहीं चाहते, ज़िंदा रहना चाहते हैं, तो मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। और मुश्किलें हमारे टीचर भी हैं, हमारा वो गाइड भी है और हमारे लिए वो ट्रेनिंग का पीरियड है जो हमें सिखाता है।
हम्म। That's great, wonderful sir, wonderful sir. अगला प्रश्न मैं ले रहा हूं सर, बहुत सारे व्यूअर्स ने कमेंट्स भी डाले हैं उसी से रिलेटेड।
जी।
सेल्स में अगर कोई व्यक्ति मास्टर बनना चाहता है क्या करे?
हम्म हम्म। मास्टर वर्ड, हाँ समझिए कि उसमें एक्सपर्ट बनना चाहता है, ठीक है ना।
यस, टू, जी जी वही।
तो हमने अभी आपने शुरू में एक चीज़ बोली थी, उसी को पकड़ रहा हूँ मैं, कि हम थोड़ा थोड़ा सीखें, ज़रूरी नहीं है सब में, लेकिन किसी एक चीज़ में, ठीक है।
हम्म, राइट।
ये हमने स्कूल में पढ़ा था ना कि jack of all and master of none, ठीक है।
हम्म, हम्म,
अब jack of all master of none, ये उन लोगों को बोला गया था जो हर जगह पर टांग फंसाते हैं लेकिन किसी एक जगह पर पहुंच नहीं पाते।
हम्म, ट्रू,
तो यहाँ पर अगर सेल्स में हम कहीं पहुंचना चाहते हैं तो जैक ऑफ ऑल बनना पड़ेगा and master of one बनना पड़ेगा।
हम्म, okay,
यानी मास्टर ऑफ वन बनना है, मास्टर ऑफ नन नहीं बनना है।
हम्म,
तो जैक ऑफ ऑल, अगर आप सेल्समैन हो तो आपको थोड़ा सा पॉलिटिक्स का भी पता होना चाहिए, आपको थोड़ा सा मौसम का पता होना चाहिए, थोड़ा सा क्रिकेट का पता होना चाहिए, थोड़ा फैशन का पता होना चाहिए, थोड़ा फिल्मों का पता होना चाहिए, थोड़ा ज्योग्राफी का, साइंस का, केमिस्ट्री का, फिजिक्स का, थोड़ा थोड़ा नॉलेज अगर सब आपके पास है तो आप अपने फील्ड में मास्टर बन सकते हो।
हम्म, अच्छा, हम्म, ओके,
हम केवल ढूंढ रहे हैं सेल्समैन ही, और जब किसी के साथ बैठते हैं तो वो बात करता है कि आजकल पॉलिटिक्स का क्या हाल है, और हम कहते हैं यार हमें तो पता ही नहीं है।
हम्म, हम्म,
वो कहते हैं ठीक है, वो हमारा जो राब्ता बनना था वो आगे नहीं बढ़ पाती।
हाँ, कम्युनिकेशन आगे नहीं बढ़ पाता।
तो jack of all and master of one, and one is your profession, चाहे आप सेल्समैन हो, चाहे आप प्रोफेशनल हो, चाहे व्यापारी हो।
hmm. सेल्स को लेके जब पहली बार आप आए तो आपने एक अपने कोर्स के बारे में बातचीत की थी, तो अभी भी वो चल रहा है सर?
हाँ हाँ, कोर्स चल रहा है, वो तो ऐप में है, बिक रहा है, वो Grahak Ki Na Ko Haan Mein कैसे बदलें।
हम्म,
और उसके बाद एक और बनाया था मैंने, वो है कि पैसा कमाने की क्षमता कैसे बढ़ाएं।
अच्छा
तो दोनों कोर्स बिक रहे हैं, वो अपनी स्पीड पे चल रहे हैं, लोगों को पसंद आ रहे हैं। तो उसके लिए मैं कभी कोशिश नहीं कर रहा हूँ।
अच्छा, वो ऑटो मोड में है, जो चीज़ें हैं चल रही हैं।
हाँ, वो मैं कोशिश नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं बेचने में बिलीव नहीं करता हूँ।
हम्म,
मैं बिलीव करता हूँ कि लोग खरीदें।
ओके,
मुझे बेचना ना पड़े, लोग खरीदें। तो लोग तभी खरीदते हैं कि अगर आपकी क्वालिटी सही है। तो मैंने सही क्वालिटी बना दी है तो लोग खरीद रहे हैं वो कहीं ना कहीं।
राइट। हम्म। नहीं तो वो पता तो लगना चाहिए ना सर कि वो है, वो है और उसमें ये ये क्वालिटी है।
हाँ, तो अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाके ठीक होके आ जाते हो तो आपकी कभी इच्छा नहीं होती कि पड़ोसी को बताऊं?
सर। <laughs> अच्छा।
होती है ना, ऐसे लोग बता रहे हैं ना।
जी जी। राइट।
शुरू में मैंने मेहनत कर ली थी, शुरू के कुछ महीने हमने लोगों को बताया, एडवर्टाइज किया, प्रमोट किया, शोर शराबा पूरा किया, आपके चैनल पे भी बोल के गया था मैं।
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी।
तो अब जिन लोगों ने देखा है, जिन लोगों ने उसको लिया है, अगर वो सेटिस्फाइड हैं तो फिर शोर करेंगे, और अगर सेटिस्फाइड नहीं है तो अब मेरा फ़ायदा भी नहीं है एडवर्टाइज करने का।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
तो मुझे वो रिजल्ट मिल रहे हैं, लोगों को रिजल्ट मिल रहे हैं, लोग मुझे रिजल्ट दे रहे हैं।
तो जब आपके किसी भी एक्शन से, चाहे कोर्स है या आपका कोई चैनल है सर, उससे लोगों को परिणाम मिलते हैं और वो फीडबैक आपके पास में पहुंचती है, तो उससे स्पेशली अंदर में क्या महसूस होता है?
हम्म, हम्म। बस दो लोगों का मैं धन्यवाद करता हूँ उस समय। एक तो ऊपर वाले का, जिसने हमें वो सारी शक्ति दी है या हमें टैलेंट दिया है, स्किल दिया है।
हम्म
तो दूसरा जो कामयाब हो रहा है हमें सुन के, उसका धन्यवाद करता हूँ कि उसने हमें मौका दिया उसकी सेवा करने का।
हम्म हम्म। ओके।
इम्पॉर्टेंट तो वो है, अगर मुझे ना सुनता तो फिर मैं उसके लिए कुछ भी ना कर पाता।
हम्म। Okay.
तो उसने सुना है, इसीलिए वो मेरे लिए इम्पॉर्टेंट है। तो धन्यवादी हूँ उसके लिए भी।
That's great, wonderful sir. Madan साहब की दो स्ट्रेंथ और दो वीकनेसेस।
आ, हमने कहा था कि आप मेरे बारे में नहीं पूछोगे, ये क्यों पूछ रहे हो?
जी।
<laughs>
आपके बारे में तो पूछना ही पड़ेगा ना सर, आपका ही तो इंटरव्यू है।
अरे वाह। स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा दिखाई नहीं देती हैं अपने में, कमज़ोरियाँ ज़्यादा दिखाई देती हैं।
सर।
स्ट्रेंथ तो मैं आप लोगों की देखता हूँ और जितने लोग हमें सुन रहे हैं, हमें देखते हैं, उनकी देखता हूँ। तो यहाँ पर क्योंकि आपने क्वेश्चन किया है तो मैं फिर बोलना चाहूँगा, ज़रूर बताना चाहूँगा।
Sir. Sir प्लीज़.
मेरी एक स्ट्रेंथ है, मैं बहुत फोकस्ड हूँ।
Right sir.
अ, मैं मल्टीटास्किंग नहीं कर सकता हूँ, मल्टीटास्किंग नहीं कर सकता हूँ, ये मेरी वीकनेस है।
ओके. Hmm.
और मल्टीटास्किंग नहीं करता हूँ, ये मेरी स्ट्रेंथ है, क्योंकि मैं एक ही चीज़ में फोकस्ड हूँ।
ग्रेट. Hmm.
जो मैंने काम किया ज़िंदगी में, उसमें मैंने हंड्रेड परसेंट दे दिया और इसीलिए हम कहीं रिजल्ट पे पहुंच जाते हैं।
Hmm. True.
और जब रिजल्ट पे पहुंच गए तो दूसरा काम पकड़ा, तो दूसरे काम को भी फिर हंड्रेड परसेंट दे दिया।
Hmm. Focus. Hmm.
मैं अगर सब्ज़ी लेने जाता हूं तो मैं उस समय बिज़नेस नहीं सोचता हूं, जब मैं बिज़नेस सोचता हूँ तो मेरे घर में सब कुछ ख़राब हो जाए, गीज़र ख़राब हो जाए, टेलीविज़न ख़राब हो जाए, भूखे रहना पड़े, मुझे दिखाई कुछ नहीं देता है।
Hmm. ओके. ओके।
तो कई बार लोग कहते हैं कि यार आपने चले बाज़ार में, खाना कब खाना है? कहते अभी तो खाया था।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मुझे नहीं याद रहता, ये मेरी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है और मैं भगवान का ही शुक्र करता हूँ, उसने मुझे स्ट्रेंथ दी है।
राइट।
दूसरी मेरी स्ट्रेंथ है पंक्चुअलिटी, टाइम। टाइम को मैं समझता हूँ कि पैसे से भी ज़्यादा वैल्यूएबल होता है।
ट्रू।
पैसा कमाया भी जा सकता है, पैसा स्टोर भी किया जा सकता है, सेव भी किया जा सकता है, टाइम सेव नहीं किया जा सकता।
हम्म। हम्म।
तो जो हमारा हमारे पास टाइम है उसको यूटिलाइज भी करना है और उसकी वैल्यू भी करनी है।
हम्म। हम्म।
और इसलिए मैं पिछले फोर्टी फाइव ईयर्स का मुझे याद है कि मैं ये ओपन चैलेंज देता हूँ ऑलवेज अपने सेमिनार में हर जगह पर, और मैं कैमरे की ओर देख के बोल रहा हूँ, पिछले फोर्टी फाइव ईयर्स में कोई एक इंसिडेंस मुझे बता दो कि मैं लेट हुआ था, कोई एक इंसिडेंस, मैं इस प्रोफेशन को छोड़ दूंगा।
सर। क्या बात है सर। कभी ट्रेन भी लेट नहीं हुई सर, फ्लाइट भी नहीं छूटी?
मतलब ही कोई नहीं है। अरे आप इसकी बात छोड़ो, शादी, मेरी शादी, मेरे बच्चों की शादी, कोई अब तो ये तो कोई छिपी हुई बात नहीं है ना, सब लोग देख रहे हैं, क्या पता रिश्तेदार भी देख रहे हो।
हम्म। हम्म।
भाई आपके चैनल पे तो लाखों लोग हैं, तो उसमें मेरे रिश्तेदार भी तो हो सकते हैं, वो कहे यार ये बोल गया, ये तो लेट आया था।
सर। हम्म, अच्छा।
मेरी शादी कितने साल हो गए, फोर्टी टू ईयर्स हो गए।
हम्म।
फोर्टी टू ईयर्स पहले रिसेप्शन ऑफ बारात लड़की वालों ने प्रिंट किया था सुबह नौ बजे का, दिन की शादी सरदारों में ज़्यादा होती है ना, सुबह नौ बजे, ये सोच के नौ बजे किया था कि ये तो ग्यारह बजे ही आएंगे, तो हम नौ बजे पहुंच गए, क्योंकि उस समय मेरे बारे में लोग नहीं जानते थे कि ये पागल बंदा है, पहुंच जाएगा, तो कोई आया भी नहीं था।
अच्छा। हम्म, अच्छा। हम्म।
मैं, मेरी सिस्टर, मेरे मदर, मेरे फादर और मेरी ग्रैंड मदर, हम पांच लोग, ना बाजे वाले आए, ना घोड़ी वाला आया, ना हमारे पड़ोसी आए, ना कोई रिश्तेदार आए।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
हमने घर लॉक किया और चले गए, और वहाँ पहुंचे और लड़की वालों को भी नहीं पता था कि ये पागल बंदा है, और वो भी तैयार नहीं थे।
बहुत क्या बात है।
ये तो था फोर्टी टू इयर्स पहले।
हम्म।
दस साल पहले मेरे बड़े बेटे की शादी हुई, अव्वल की, दिल्ली में की है।
हम्म। जी।
डॉट आठ बजे रिसेप्शन ऑफ टाइम रात का था, शालीमार बाग पहुंच गए, और अब हमने लड़की वालों को बोल दिया था और लोगों को पता चल चुका था कि इन्होंने पहुंच जाना है।
हम्म। हम्म हम्म राइट। हम्म।
हेमेश की छोटे बेटे की शादी हुई है पाँच छः साल पहले, डॉट एक सेकंड भी लेट नहीं हुए।
हम्म। क्या बात। हम्म।
पंजाब में अमृतसर में पहले मैं रहता था, अमृतसर में first Miss Punjab beauty contest मैंने करवाया था।
हम्म। अच्छा sir।
Miss Punjab beauty contest public programme, जिसमें लोगों ने आना है, जिसमें लोगों ने टिकट खर्ची हुई है।
हम्म। हम्म। राइट।
सात बजे का टाइम है और सात बजे हमने शुरू कर दिया था।
हम्म।
बाकी व्यापार, meetings तो बहुत छोटी चीजें रह गई हैं।
That's that's great sir. शायद हम लोगों ने भी कहीं ना कहीं आपसे ही सीखा है। फ्रेंड्स मीट हमने किया 2020, उसमें आप थे।
यस,
आ, मतलब जनवरी का महीना, फोग, ठंड भयंकर, दस बजे हमने प्रोग्राम रखा था सर, और दस बजे हमने राष्ट्रीय गान वहाँ पे गा के और ठीक दस बजे हमने उसको स्टार्ट किया था।
यस।
और कहीं ना कहीं आप, मुझे लग रहा है कि आपके, आप जो एग्जाम्पल बने हैं ना सर, उसी से बदलाव आता है लोगों में, और आप बहुत इंस्पायरिंग है सर.
आज के इस इंटरव्यू को जितना मर्जी लंबा चले चलने देना, लोग देखेंगे, लेकिन हम अपनी सारी बातें करके जाएं,
सर सर sure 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 sir, पक्का पक्का सर।
ठीक है कि नहीं? क्योंकि हमारे अंदर यार आपको भी लगे कुछ और दे सकते थे, हमें भी लगे कुछ और दे सकते थे, तो एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे की वीडियोस भी लोग देखते हैं।
<laughs> ये जो, ये जो आपका चेहरा है ना सर, तो वो तो लोगों को दिखना चाहिए बस वो, और ज्ञान आना चाहिए आपके अंदर से।
हाँ। <laughs> हाँ, तो मैं अब वीकनेसेस की ओर आ रहा हूँ। पहली weakness मैंने बता दी है कि मैं मल्टीटास्किंग नहीं कर सकता हूँ।
Please please, right sir,
उसका कभी-कभी नुकसान भी होता है।
सर.
जैसे खाना खा लिया, मुझे पता ही नहीं है खाना खाया, लेकिन उसी को मैंने स्ट्रेंथ बनाया हुआ है।
Hmm hmm
दूसरी मेरी जो वीकनेस है ना, क्योंकि मैं दावे से कह सकता हूँ कि मैंने, मैं किसी को धोखा देने की कोशिश नहीं करता हूँ, मैं किसी के साथ दगा नहीं करता हूँ, कहीं लेट नहीं पहुँचता हूँ, किसी का नुकसान नहीं करता हूँ, लेकिन जब मेरे साथ कोई ऐसा करता है ना, तो उस समय मैं मुंह फट हो जाता हूँ, जो, जो एक सेल्समैन को नहीं होना चाहिए।
hmm hmm right,
और इसलिए क्योंकि मेरे से वो चापलूसी नहीं होती है, मुझे लगता है यार जब मैंने किस, इनके साथ गलत नहीं किया, मैंने इनको ठीक रेट कोट किया, मैंने इनको ठीक क्वालिटी दी, तो ये मेरे साथ गलत क्यों चले?
hmm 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 hmm
तो फिर मैं उसको कह देता हूँ। और कहने से क्या होता है कि फिर वो कई बार नुकसान होता है, रिश्ते टूटते भी हैं।
hmm
लेकिन यहाँ पर मैं इस बात को थोड़ा आगे बढ़ाना चाहूँगा कि प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन है दुनिया में।
सर, राइट,
आप दो काम इकट्ठे नहीं कर सकते, या तो आप ईमानदार हो या आप बेईमान हो।
hmm राइट,
आप आधे बेईमान नहीं हो सकते, आधे ईमानदार नहीं हो सकते, ठीक है।
ट्रू,
या तो आप पावरफुल हो या आप कमजोर हो, आधे नहीं हो सकते।
hmm जी,
जब आप प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन में आते हो तो अगर आप पंक्चुअल हो तो आपके सारे दोस्त वही बनेंगे जो पंक्चुअल हैं, दूसरे लोग एलिमिनेट हो जाएंगे।
हम्म ट्रू,
तो अगर आप लेट कमर हो तो आपके सारे दोस्त बनेंगे जो लेट कमर है, बाकी एलिमिनेट हो जाएंगे।
हम्म हम्म
तो इसका जो मैंने आपको अपनी वीकनेस बताई है, इसका फायदा क्या है कि जो सही लोग हैं वो मेरे साथ आ गए, मेरे दोस्त बन गए।
हम्म ठीक,
भाई आपके साथ तो इतनी पुरानी दोस्ती है, क्यों नहीं टूटी?
सही, राइट सर, जी जी जी,
टूटती तो आपके साथ भी टूटती, तो आपके साथ क्यों नहीं टूटी? इसीलिए नहीं टूटी कि वो प्रोसेस ऑफ एलिमिनेशन में वो लोग एलिमिनेट हो गए जो कहीं ना कहीं हमें धोखा देना चाहते थे।
हम्म right,
That's all.
that's good, wonderful sir, wonderful.
<laughs>
और वो आ, मकसद भी ये है सर, आप जैसे महान लोगों से ये चीज़ें पूछने का, ताकि हम लोग अपनी ज़िंदगी में झांकें, देखें, चेक करें और उनसे हम लोग सीख सकते हैं।
Yes,
व्यूअर्स के कुछ क्वेश्चन लेना चाह रहा हूँ सर आपकी इजाज़त से।
sure sure.
कृष्णा जी स्टडी सेंटर ये लिखते हैं, how to always keep your mind active.
हम्म, हम्म। हाँ, इसके लिए माइंड को एक्टिव रखने के लिए सबसे पहले तो हमें फिजिकली, I mean body को एक्टिव रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर बॉडी एक्टिव है तभी माइंड एक्टिव रह सकता है।
Right sir. Hmm
तो बॉडी को एक्टिव रखने के लिए दो चार चीज़ें हैं जिसमें खाने से लेके और हमारे लाइफस्टाइल तक।
hmm hmm
A man is known by the company he keeps, बचपन में पढ़ लिया था, लेकिन यहाँ पर आगे भी कुछ सेंटेंसेस हैं।
राइट.
A man is known by the food he takes, by the drinks he has, by the kind of books he reads, by the kind of books he avoids, by the kind of jokes he shares and by the kind of jokes he avoids.
Hmm okay. He true. Hmm
तो जब आप ये सारी चीज़ों का ध्यान रखते हो ना, आप फिजिकली भी फिट रहते हो और आपका माइंड भी एक्टिव रहता है।
hmm hmm
हमारी हमारी डाइट ही हमारी सेहत को ख़राब करती है और हमारी डाइट ही हमारे माइंड को ख़राब करती है।
hmm
आप देखो कि जो लोग डॉग्स रखते हैं, पेट लवर होते हैं, तो अगर आपने कोई ऐसा डॉग रखा हुआ है जो शिकारी डॉग है, तो नॉर्मली उसको नॉन वेज दिया जाता है खाने के लिए, ठीक है।
जी। हम्म hmm यस यस यस.
और जो दूसरा डॉग है जो ऑर्नामेंटल है उसको वेजिटेरियन दिया जाता है।
Hmm right.
Reason क्या है कि उसके माइंड को हमने शिकारी बनाना है ना, तो उसके माइंड को हमने सॉफ्ट बनाना है।
Hmm hmm राइट right.
तो डाइट हो, ड्रिंक्स हो, हमारा चलने का बात, हमारे कैसे दोस्त हैं, क्या हम पढ़ते हैं, कैसे टेलीविज़न के प्रोग्राम देखते हैं, कैसी फिल्में देखते हैं, वो सब मिला के आपकी सेहत एंड आपका माइंड बनता है बस।
Hmm बहुत बढ़िया सर। मतलब हम लोग इससे ये समझें कि माइंड को एक्टिव करना है तो फिजिकल एक्टिविटीज़ रहें, आप खाना क्या खा रहे हैं, किन लोगों से आप हैं, तो वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
हाँ, बहुत यस,
That's great sir. अगला प्रश्न है सर, फाइटर करण चौहान,
हाँ जी,
एक सफल सेल्स प्रोफेशनल कैसे बने और सेल्स में लगातार ग्रोथ कैसे लेके आए? सो सेल्स वाला पहले भी आ गया था, तो इस पे कुछ कहना चाहेंगे सर?
हाँ ज़रूर कहना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ पर वहाँ क्वेश्चन था मास्टरी कैसे हो, अब यहाँ आया सेल्स प्रोफेशनल कैसे बने।
जी सर।
सेल्स प्रोफेशन एक ऐसा प्रोफेशन है पूरी दुनिया में जो जिस व्यक्ति को जिस जो व्यक्ति इसको पकड़ लेता है, अडॉप्ट कर लेता है, इसमें घुस जाता है, वो अपने अपने लिए नहीं जीता है, फिर फिर जीता है या प्रोडक्ट के लिए तो या कस्टमर के लिए।
हम्म हम्म राइट। हम्म राइट।
जैसे आप कहते हो ना कि पब्लिक फिगर है, पब्लिक फिगर लोगों के लिए जीती है, ऐसे ही सेल्समैन अपने कंज्यूमर्स, अपने क्लाइंट्स के लिए जीता है या फिर प्रोडक्ट के लिए जीता है।
हम्म राइट।
अगर उसने सही प्रोफेशनल बनना है तो इन दोनों चीज़ों की कदर करनी है।
अच्छा।
उसके घर में जितनी भी खाने की चीज़ें आ रही हैं, यानी उसके पेट में जो भी जा रहा है, उसके बच्चों के पेट में जो भी जा रहा है, वो कहाँ से आ रहा है?
हम्म हम्म हम्म
उसके कंज्यूमर की पॉकेट से निकल के आ रहा है।
ट्रू।
उसके मोबाइल फ़ोन का बिल, उसके घर का किराया, उसके बाइक का, उसकी कार का पेट्रोल, हर चीज़ उसकी पॉकेट से आ रहा है।
हम्म हम्म हम्म
तो अगर वो उसके साथ सही है जो वो पैसे दे रहा है उसको उससे ज़्यादा वैल्यू दे रहा है, और जो प्रोडक्ट उसको प्रोवाइड कर रहा है वो प्रोडक्ट उसके पैसे की वैल्यू को सही सही दिशा में लेके जा रही है, तो he is a true sales professional.
हम्म हम्म राइट, okay,
इसके अलावा बाकी बैग कैसे पकड़ना है, टाई कैसे पकड़नी है, वो सेकेंडरी चीज़ें हैं।
राइट, मेन मेन चीज़ ये है अंदर की।
प्रोफेशनल बनने के लिए ये है, presentable बनने के लिए बाकी चीज़ें हैं।
That's great, that's great, wonderful sir. अगला प्रश्न है रवि कुमार पाल का, और पूछ ही लेता हूँ मैं, इन्होंने लिखा है तो, आपने direct selling क्यों छोड़ी?
हम्म हम्म। हाँ पूछिए। direct selling क्यों छोड़ी?
हम्म
मैंने direct selling नहीं छोड़ी।
मार्केट में खबर है सर कुछ?
हाँ, फिर अगर खबर है तो आपने क्वेश्चन किया है तो अच्छा किया। फिर पहले ये समझना होगा, रवि पाल जी,
हाँ जी सर, रवि कुमार पाल।
रवि रवि कुमार जी, आपको संबोधित कर रहा हूं और सभी व्यूअर्स को सुना रहा हूं।
हम्म sir please
direct selling के दो मॉडल हैं,
सर.
एक मॉडल है एसएलएम और एक मॉडल है MLM,
MLM right, single level
single level marketing and multi level marketing.
true,
आप direct selling क्या होती है कि किसी कंज्यूमर को डायरेक्टली सामान देना, ये direct selling है ना।
yes, राइट,
जब हम लाइफ इंश्योरेंस बेचते हैं that is direct selling, वो direct selling है ना।
hmm
हम किसी के घर में जाके उसको लाइफ इंश्योरेंस बेचने गए हैं।
true true true,
अगर हम किसी के घर में सब्जी बेचने जाते हैं direct selling है।
hmm
अगर फ्रूट्स बेचने जा रहे हैं तो direct selling है।
right,
तो मल्टी लेवल है कि मैं किसी को कुछ बेचने भी गया और उसको आगे बेचने के लिए कहा,
hmm हाँ राइट, ट्रू,
ठीक है। और सिंगल लेवल है कि मैं किसी को कुछ बेचने गया और उसको आगे बेचने के लिए नहीं कहा, जिसको हम ट्रेडिशनल बिजनेस कह देते हैं।
बिल्कुल सही है
मैंने मल्टी लेवल से निकलकर मैं सिंगल लेवल में आया हूं, हूं मैं direct selling में।
ओके। तो मैं मैं इसको दू, दूसरी तरह से पूछता हूँ, मल्टी लेवल से निकल के सिंगल लेवल में आने का कोई विशेष कारण?
बिजनेस मॉडल सारे बढ़िया होते हैं।
सर
मल्टी लेवल का मैंने बहुत बीस साल से स्टडी किया है, इसका मैं पार्ट रहा हूँ, इसमें मैंने ट्रेनिंग दी है, और आज भी अगर मुझे कोई मल्टी लेवल क्वेश्चन पूछोगे तो मैं उसमें कामयाब होने के लिए जवाब भी दूंगा, क्योंकि बहुत अच्छा मॉडल है।
सर सर, राइट सर,
लेकिन हर मॉडल हर किसी को सूट करे ज़रूरी नहीं है, ठीक है।
ट्रू, बिल्कुल सही है।
दुकानदारी बहुत बढ़िया है, हर बंदा दुकानदारी नहीं कर सकता। तो मेरा जो टेम्परामेंट है, जो मेरा काम करने का तरीका है, जो मैंने पिछले 40-45 साल में किया है, उसमें सिंगल लेवल मैं ज़्यादा कंफर्टेबल रहता हूँ, मैं मल्टी लेवल में कम कंफर्टेबल हूँ।
हम्म ओके ओके,
मॉडल दोनों बढ़िया हैं, क्योंकि मैंने MLM में कम काम किया है और एसएलएम में ज़्यादा किया है। मैं मेरा जो करियर शुरू हुआ था वो लाइफ इंश्योरेंस से शुरू हुआ था, मैंने पिछली बार बताया था।
hmm right right sir,
तो मैंने कितने ही साल लाइफ इंश्योरेंस को दिए हैं।
hmm
तो लाइफ इंश्योरेंस हम प्रोडक्ट बेचने जाते थे, कॉन्सेप्ट बेचने जाते थे, हम वहाँ पर उनको आगे सेल्समैन या रेफरल में काम नहीं करवाते थे।
hmm true,
तो मेरा जो परिवार है, जो मेरी फैमिली है, वो भी ट्रेडिशनल बिज़नेस फैमिली है।
राइट।
हम बेसिकली, पता नहीं आपके शो में कभी बात हुई कि नहीं, हम बेसिकली इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, हुई थी ना।
हाँ यस, पिछली बार आपने बताया सर। Yes sir.
तो मेरे फादर, मेरे अंकल लोग सब इंडस्ट्री में हैं, तो मेरे ब्लड में वो सिंगल लेवल ही चला है।
हम्म। हम्म।
तो जब मैंने सोचा कि मैंने अपना बिज़नेस करना है, क्योंकि जब शुरू हुआ कि लोगों को सिखाते सिखाते शुरू हुआ तो खुद बिज़नेस करते करते हम ट्रेनर बन गए।
हम्म। Right, right.
अब ट्रेनर बनने के बाद कुछ ऐसी चीज़ें हुई जो मुझे लगा कि यार अगर ये दुकानदार ये करे तो ये कामयाब हो सकता है।
हम्म। हम्म। राइट।
जैसे मेरा ट्रेनिंग प्रोग्राम है, 400 वीडियोस बना दी, Grahak Ki Na Ko Haan Mein कैसे बदलें।
हम्म। राइट।
अब अगर उसको कुछ सुन ले और इंप्लीमेंट कर ले तो 400 वीडियोस में कुछ तो मैं बोला हूं ना, आपकी भी वीडियोस हैं उसमें, आपकी भी कंट्रीब्यूशन है और 8-9 और भी ट्रेनर्स की कंट्रीब्यूशन है।
हम्म। हम्म। True, true, true. जी सर। सर।
अगर कोई सुन ले तो वो चेंज हो जाएगा। अब लोग सुनेंगे नहीं, मान लो वो देखेंगे नहीं, तो बदलने की कोशिश नहीं करते हैं। तो मैंने कहा कि यार अब कोच से हटके एक बार खेल के दिखाते हैं।
हम्म। राइट।
कोचिंग कर ली, पहले भी खेले, लाइफ Insurance में मैंने रिकॉर्ड बनाए हैं।
Sir. Hmm. Hmm.
मैं केवल यूट्यूब पे स्टार नहीं बना हूं, मैं Life insurance में भी स्टार हूं और आज भी मेरे नाम से वर्ल्ड रिकॉर्ड है, ये मैं बता चुका हूं।
Right, right. Yes, yes, true.
आज भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम है जो टूटा नहीं है।
Hmm.
तो मैंने कहा अब कोचिंग कर ली ना, अब लोग, कई लोग नहीं समझ पा रहे मेरे को।
Hmm.
मैं कहता हूं कि यार आप उधार ना बेचो, वो कहते उधार के बिना चल ही नहीं सकता।
Hmm.
मैं कहा यार मैं आपको करके दिखाता हूं कि उधार के बिना कैसे चल सकता है।
Hmm, hmm. तो इसमें क्या प्रोडक्ट्स के साथ में आपने स्टार्ट किया है सर?
मैंने सुरेंद्र जी वैसे तो मल्टी प्रोडक्ट के ऊपर आऊँगा, मल्टी वर्टिकल्स में आऊँगा।
ओके।
तो अभी मैंने फिफ्टींथ अगस्त ये 2021 को लॉन्च किया है।
राइट।
तो फिलहाल मैं हेल्थ की प्रोडक्ट्स के साथ आया हूँ, आयुर्वेदिक की प्रोडक्ट्स के साथ आया हूँ और सब सिंगल लेवल में ही बिकेगा, directly to the consumer, online भी एंड ऑफलाइन भी।
अच्छा। consumer. हम्म।
तो जब सेल्समैन किसी के घर में जाएगा तो वो उससे प्रोडक्ट ही बेचेगा और जब मैं ऑनलाइन बेचूंगा तो सिर्फ प्रोडक्ट ही बेचूंगा,
राइट। तो पूरा बेनिफिट जो सेल्स एग्जीक्यूटिव है उसी को मिलने वाला है वो।
उसी को मिलना, एक ही बंदा बीच में होगा।
हम्म।
सो हम या तो बीच में खाने वाला है online portal, portal e commerce, तो या खाने वाला है जो बैग लेके किसी के घर में उसको समझाने गया
right, या ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म इसको चूज कर रहे हैं सर?
है। सबसे पहले तो अपनी साइट पे शुरू किया है, अपना ई कॉमर्स साइट डेवलप की है, T S Madan dot in.
अच्छा। T S Madan dot in, okay.
तो सबसे पहले तो उसी के ऊपर शुरू किया है और उसके बाद अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, सभी सभी प्लेटफॉर्म, ऑल प्लेटफॉर्म्स।
हम्म।
लेकिन मेरी जो कोशिश है वो है कि जो लोग हैं, जो इंसान हैं, वो उसको फिजिकली लोगों के घरों में जाके बेचें।
हम्म। हम्म। Okay, right.
उसके पीछे रीज़न है कि इसी कारण मैं पाँच दस हज़ार लोगों को इनकम का सोर्स दे पाऊंगा कि क्योंकि हाँ, सिंगल लेवल में ना एक और चीज़ है सुरेंद्र जी, सिंगल लेवल में लोग रोटी तो अच्छी खा सकते हैं, मल्टी लेवल में एक स्कोप है करोड़पति बनने का जो सिंगल लेवल में नहीं है, ये उसका ड्रॉबैक है।
हम्म। सर। हम्म। हम्म। राइट। हम्म।
लेकिन उसका प्लस पॉइंट क्या है सिंगल लेवल में कि आप एक अमाउंट जो चाहते हो वो मिल जाती है।
हम्म। हम्म।
राइट।
मल्टी लेवल में आप ज़रूरी नहीं है करोड़ पे पहुंच पाओ, लेकिन स्कोप है।
हम्म, ट्रू ट्रू।
और उस करोड़ में पहुंचने के कार, पहुंचने के लिए कई लोग ऐसे भी हैं जो शुरुआत भी नहीं कर पाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर बंदा एक कंफर्टेबल चलता रहता है। तो मैंने सोचा पाँच दस हज़ार लोग, सारे लोग MLM करना भी नहीं चाहते हैं।
हाँ, ट्रू।
बहुत से ऐसे लोग हैं कि जो कहते नहीं जी हम तो किसी को ज्वाइनिंग के लिए नहीं बोल सकते, हमें थोड़ी सी घबराहट होती है। वो तुझे घबराहट होती है तो ना बोल।
हम्म।
अच्छा, मैंने MLM में भी अगर जो लोग, क्योंकि काफ़ी लोग आपको सुनते हैं जो MLM में हैं, जो network marketing में हैं, उनके लिए मेरा एक संदेश है कि अगर वो प्रोडक्ट बेचने में ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं और ज्वाइनिंग करवाने में कम प्रेफरेंस देते हैं तो उनकी ज्वाइनिंग ज़्यादा आएगी और बिजनेस ज़्यादा होगा।
सर। जी जी जी। जी सर, प्लीज़। हम्म। ओके, राइट राइट, बिल्कुल सही।
क्योंकि मैं, आप तो पुराने हो इस फील्ड में, आप तो हमारे से बहुत पहले आए हो।
सर। सर।
तो जब मैं आपके घर में आता हूँ कि मेरी एक प्रोडक्ट बहुत बढ़िया है, तो आप कहते कितने की?
हम्म।
मैं कहता जी हज़ार रुपये की है।
हम्म।
है बहुत बढ़िया, हज़ार रुपये, ये ले हज़ार रुपया। मैं कहता जी इसको आपने आगे बेचना भी है।
हम्म।
अब हर बंदा सेल्समैन तो नहीं है ना। इंडिया में 140 करोड़ की आबादी हो जाएगी।
सर।
140 करोड़ के आबादी में कंज्यूमर कितने होंगे आपके मुताबिक?
सारे कंज्यूमर है सर।
140 करोड़ कंज्यूमर हैं। सेल्समैन कितने होंगे?
मतलब हाँ, एक परसेंट भी नहीं होंगे शायद।
लिमिटेड ही होंगे ना, लिमिटेड ही होंगे।
जी।
तो हर कंज्यूमर को हम सेल्समैन कैसे बना सकते हैं? और वही गड़बड़ हो रही है सारी।
बिल्कुल सही है।
या तो आप बनाओ ही ना, या तो सीधा ही सिंगल लेवल में बेचो, लेकिन अगर मल्टी लेवल के कॉन्सेप्ट में जाना है तो कंज्यूमर्स पैदा करो और उनमें से सेल्समैन बनाओ जिनका इंटरेस्ट है।
हम्म। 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 राइट राइट। हाँ, जो जिनका इंटरेस्ट है वो अपॉर्चुनिटी के रूप में इसको लेना चाह रहे हैं तो उनको लेके आ जाएं।
हाँ, देखो मेरे पास बंदा आता है जी, मेरी प्रोडक्ट देखो जी, मुझे बहुत पसंद आती है, क्योंकि MLM में एक बहुत बड़ी खूबी है कि इनकी प्रोडक्ट्स बहुत बढ़िया होती हैं, क्योंकि डायरेक्टली बेचना होता है तो अच्छी क्वालिटी बनाती हैं सभी कंपनीज।
That's hmm. Sir. Hmm. Right.
अब मेरे पास कोई बंदा आता है क्वालिटी, मैं कहा पूछने की जरूरत नहीं है यार, जब तू बेचने आया है तो तूने भी तो देखा ही होगा, तो तू इस कंपनी के साथ जुड़ा है तो तूने तो सारा देख ही लिया होगा, पूरी पड़ताल हो गई होगी, तो मुझे विश्वास है।
Hmm hmm. Hmm.
तब मुझे कहता है जी इसको अब आप भी करो। यार मेरे से तो होगा नहीं।
Hmm. Hmm.
फिर मुझे वो सपने दिखाता है।
Hmm.
अब सपने तो मुझे अच्छे लग रहे हैं, पर मेरे से अगर नहीं होगा तो ज़बरदस्ती क्यों कर रहा है?
Hmm. Right, true.
ठीक है। और उसके बाद एक और गलती करता है वो, वो ये गलती करता है कि सर इसमें 80% प्रॉफिट है, हम बांटते हैं।
Hmm. Hmm hmm. हाँ, वो मतलब कंज्यूमर आप बनना चाह रहे थे उससे भी दूर ले जाता।
अब कंज्यूमर भी नहीं बन पाया, सेल्समैन तो मैं बन नहीं सकता था, मैं कंज्यूमर भी नहीं बन पाया।
Very true, very true.
आप मुझे कंज्यूमर बनाइए, कंज्यूमर बनाने के बाद मैं उस प्रोडक्ट को यूज़ करूंगा 2 महीने 4 महीने, तो अचानक मेरा बेटा जो है बड़ा हो जाएगा, वो कहेगा पापा मैंने काम करना है, मैं तू काम करना है तो इस प्रोडक्ट को बेचना शुरू कर दे, तो मैं आपका सेल्समैन भी बन जाऊंगा।
Hmm. Hmm. Hmm.
या कोई मेरा रिश्तेदार पूछेगा यार मैंने बिजनेस करना है तो मैं आपसे मिलवा दूंगा।
तो दोनों कॉन्सेप्ट बढ़िया है। मैं अब सिंगल लेवल में हूँ। जी।
That's great, wonderful sir, आपने बहुत ईमानदारी से और बेबाकी से इस चीज़ का जवाब दिया। आपके पास में तजुर्बा बहुत ज़्यादा है सर, और मतलब मैं तो बहुत कम लोगों को जानता हूँ जिनके पास में सिंगल लेवल का और direct selling का इतना अच्छा एक्सपीरियंस रहा हो, लेकिन आपकी हर चीज़ से एक लर्निंग मिलती है। बस शर्त ये है कि आप उस तरीके से उसको सीखें।
जी।
सो, आपसे हम सब लोग सीखते हैं सर, और आपके आने से हमारे व्यूअर्स में एक अलग तरह की खुशी, एक अलग तरह का उत्साह हमेशा देखने को मिलता है। और पर्सनली मैंने बहुत कुछ सीखा है सर आपसे, हिमेश से। तो एक बार फिर दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद हमारे व्यूअर्स को इतना सारा समय देने के लिए sir.
धन्यवाद जी। Nice of you. Nice of you, बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं भी अपने आप को हमेशा भाग्यशाली समझता हूँ आपके चैनल पे आके। आप एक आवाज़ देते हो, हम भागे आते हैं, इसलिए कि भी आपको लगता है कि आप सीख रहे हो, लेकिन मुझे पता है मैं भी कुछ सीख के जाता हूँ।
Sir
जब हम बोलते हैं आप भी ट्रेनर हो, मैं भी ट्रेनर हूँ, जब कोई ट्रेनर कुछ सिखाता है किसी को तो फर्स्ट बेनिफिशियरी वो खुद होता है। सबसे पहले जब मैं बोल रहा हूँ वो मेरे ही माइंड में कहीं असर कर रहा है, और अगर मैंने उसको कहीं यूज़ नहीं किया हुआ तो मुझे भी रिमाइंडर मिलता है कि Tsmadaan तू भी गलती कर रहा है।
sir hmm hmm right right right
तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, और मेरी, मेरा आशीर्वाद है सभी व्यूअर्स के लिए कि सब लोग बहुत खुश रहें, तरक्की करें, और इस चैनल के लिए और आपके परिवार के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत बहुत प्यार।
thank you sir, thank you, thank you sir, thank you sir, thank you sir.
धन्यवाद जी, धन्यवाद।
So ये थे Tsmadaan साहब, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। 10 मिलियन से ज़्यादा लोग जिनको अकेले यूट्यूब पे फॉलो करते हैं और हमेशा देने की इच्छा रहती है, और अब एक नए मिशन के साथ हैं कि हज़ारों लोगों को रोज़गार का साधन देंगे अपने नए मार्केटिंग मॉड्यूल के माध्यम से। सो, अगले मंगलवार को रात्रि 8 बजे फिर एक बड़ी शख्सियत से मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक chat with surender vats channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिले और हमारी किसी वीडियो को मिस ना करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके अपना प्यार जरूर दें।